नमस्कार दोस्तों, हमने पिछले दो वीडियो में बात की हैप्पी हाइपोक्सिया और ब्लैक फंगस के बारे में कि कैसे कोरोना बीमारी में नई नई तरह के स्ट्रेन से आदमी बीमार पड़ रहे हैं और उनकी जान जा रही है। लेकिन कोरोना यहीं पे नहीं रुक रहा है, अब एक नई बीमारी का नाम सामने आ रहा है, वो है वाइट फंगस। जी हाँ, वाइट फंगस जैसे ब्लैक फंगस था, ब्लैक फंगस में जैसे सांसें फूलने लगती थी, सडन ऑक्सीजन लेवल ड्रॉप हो जाता था या कई तरह के फेफड़ों में समस्याएं हो जाती थी, ठीक वैसे ही वाइट फंगस में भी समस्याएं आती है, लेकिन यह उससे ज़्यादा खतरनाक है क्योंकि ब्लैक फंगस में फेफड़ों पे असर होता था, लेकिन वाइट फंगस में शरीर के हर अंग पे, जैसे नाखून, स्किन, पेट, किडनी, ब्रेन, सभी को यह संक्रमित करता है। और इसके लक्षण हालांकि कोविड से मिलते जुलते हैं और ब्लैक फंगस से मिलते जुलते हैं, लेकिन ये सभी अंगों पे असर करता है, इसलिए इसका प्रभाव ज़्यादा खराब है और इससे मौत होने की आशंका ज़्यादा रहती है। हाल ही में पटना में चार पेशेंट वाइट फंगस के मिले हैं, हालांकि उन सभी की स्थिति स्टेबल है, लेकिन पटना में चार वाइट फंगस के पेशेंट मिल चुके हैं और कई जगह पे वाइट फंगस के संभावनाएं देखी जा रही है, कईयों में इसी तरह की शिकायतें आने लगी है। संक्रमण अगर शरीर के जॉइंट्स पर असर करता है तो उसमें दर्द होने लगता है, अगर ब्रेन तक पहुंचता है तो सोचने विचारने की क्षमता भी खत्म होने लगती है, वह फैसला नहीं ले पाता, बोलने में दिक्कत होने लगती है, सिर में तेज दर्द के साथ उल्टी होने लगती है, स्किन पर छोटे-छोटे फोड़े हो सकते हैं, हालांकि उससे दर्द नहीं होता है, लेकिन यह शुरुआती लक्षण है वाइट फंगस के। बात करते हैं कि होता किसे है। जैसे ब्लैक फंगस इम्यूनिटी कमज़ोर होने वाले या डायबिटीज़ के पेशेंट्स को होता था, ठीक वैसे ही जिन लोगों में इम्यूनिटी कमज़ोर है उन्हें यह संक्रमण होने का खतरा सबसे ज़्यादा है, या कोई दूषित पानी अगर आप पी रहे हैं या स्टेरॉइड्स आप यूज़ कर रहे हैं और प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन के साथ नहीं यूज़ कर रहे हैं, सही तरीके से आपको स्टेरॉइड्स नहीं दिया जा रहा है, तो इससे भी आपको वाइट फंगस होने का खतरा रह रहा है। और डायबिटीज़ के मरीज को तो खतरा है ही सबसे ज़्यादा, वह ब्लैक फंगस में भी था और वाइट फंगस में भी। महिलाओं में वाइट फंगस के खतरे की संभावना बहुत ज़्यादा है। और एक और समस्या इस बीमारी में आती है कि कोरोना का संक्रमण का लक्षण तो दिखता है, लेकिन अगर आप आरटीपीसीआर कराते हैं तो चांसेस हैं कि रिपोर्ट जो आएगा वो पॉजिटिव ना आकर के निगेटिव आएगा। इससे आपको लगेगा कि आपको कोरोना नहीं है, लेकिन कोरोना का ही एक नया बीमारी के रूप में वाइट फंगस होने की संभावना बढ़ जाती है। तो कई स्पेशलिस्ट कोरोना के लिए एचआरसीटी करवाने की सलाह देते हैं। इसमें लंग्स की तरह गोले दिखते हैं जो कोरोना से अलग है। तब मरीजों से बलगम कल्चर की जांच कराई जाती है और इसकी पुष्टि होती है। यानी कई बार रिपोर्ट में यह पकड़ में भी नहीं आता है और पकड़ में नहीं आने पे इलाज में दिक्कत हो जाती है। तो इससे बचने के लिए भी ठीक वैसे ही तरीके से सफाई ज़्यादा रखें घरों में, जहाँ पे फंगल इन्फेक्शंस हो उसे साफ़ करवाएं, वो भी मास्क पहन के, मास्क सैनिटाइजर्स का यूज़ करें और अगर किसी भी तरह की ऐसी स्थिति लगती है तो तुरंत जांच करवाएं। जांच अगर एक टेस्ट में निगेटिव आ रही है तो दूसरी जांच के लिए तैयार रहें और जांच करवाएं। बस यही एक अभी ऑप्शन है। आगे देखते हैं कि क्या होता है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।